Hello guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम और एक टॉपिक करने जा रहे हैं अकाउंट सेक्शन का JKSSB account assistant के लिए। तो इससे पहले हमने बहुत सारे टॉपिक किए हैं। तो अगर आप लोगों ने अभी तक वो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाके आप देख सकते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक रहेगा CONCEPT OF SOCIAL ACCOUNTING, इसके बारे में पढ़ेंगे, जो कि हमारा सेकंड लास्ट टॉपिक है अकाउंट सेक्शन का। इसके बाद और एक ये लास्ट टॉपिक रहता है जो कि ये हमारा ये सिस्टम फाइनेंशियल सिस्टम के बारे में है। तो होप जो PUBLIC FINANCIAL MANAGEMENT SYSTEM जो होता है उसके बारे में है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो आज का CONCEPT OF ACCOUNTING जो SOCIAL ACCOUNTING है, अगर उसकी बात करें तो ये सबसे पहले क्या होता है कि आप तो अभी तक जो हम पढ़ रहे थे वो सब क्या था, हम ACCOUNTING में क्या पढ़ रहे थे कि जो बिजनेस है, फर्म है, क्रेडिट है, डेबिट है, या जो ACCOUNTS है, उन सबको, उन सब में अगर आपने एक चीज़ नोटिस किया होगा तो वहाँ पे होता है क्या, जो बिजनेस जो होता है, अगर उसमें अगर आपने नोटिस किया तो वहाँ पे क्या होता है, बिजनेस क्या होता है, एक सोशल प्लस इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होता है। ये बिजनेस एक्चुअली जो आ, हम ह्यूमंस इन्वॉल्व हो रहा है, एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रहा है, तो इन सब में अगर देखें डायरेक्टली इनडायरेक्टली ये क्या है, बिजनेस क्या होता है एक्चुअली, बिजनेस जो आप कर रहे हैं उसमें इन्वॉल्वमेंट होता है, तो वो ये क्या होता है, उसमें हर चीज़ जो है वो इन्वॉल्व होता है। तो उसमें इसको हम क्या बोलते हैं, ये सोशल और इकोनॉमिकल इकोनॉमिक एक्टिविटी होता है। बिजनेस जो आप कर रहे हैं वो सोशल और इकोनॉमिक एक्टिविटी होता है। तो और आप ये सोश, सोशो और इकोनॉमिक एक्टिविटी है बिजनेस, तो इसमें क्या होता है कि कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होते हैं, आपके सोशल प्रॉब्लम्स होते हैं, इसके कुछ ऐसे रिस्पॉन्सिबिलिटी होते हैं कि कोई सोशल, बहुत सारे जो सोशल प्रॉब्लम है उसको सॉल्व करना इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है किसका, जो बिजनेस है हमारा। तो SOCIAL ACCOUNTING का, तो आप SOCIAL ACCOUNTING की बात करें तो ये कब इम्पोर्टेंट, मतलब इसकी इम्पोर्टेंस गेन हुआ ज़्यादातर, तो SOCIAL ACCOUNTING gains important as a result of किसकी वजह से ये इसका इम्पोर्टेंस बढ़ गया, इम्पोर्टेंस गेन हुआ SOCIAL ACCOUNTING का, तो ये हुआ हमारा जी हाई लेवल ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन की वजह से। जब ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ तो ये ये जो SOCIAL ACCOUNTING है वो भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होना स्टार्ट हो गया। तो जो ये है CONCEPT OF SOCIAL pattern and pattern of society या सिविल राइट मूवमेंट, जो इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट या मूवमेंट्स या इकोलॉजिकल कंजर्वेशन ग्रुप्स, इन्हों की वजह से क्या हो गया, इन सारे जो सिविल राइट मूवमेंट्स की वजह से या एक्ट्स की वजह, इन सब की वजह से क्या हो गया कि लोगों के अंदर अवेयरनेस जाग गया, सोसाइटी के अंदर अवेयरनेस जाग गया towards corporate social contribution, corporate social contribution की अवेयरनेस जाग गया सोसाइटी के अंदर इन सब की वजह से। तो क्या हुआ, Have contribute towards the, फिर क्या हुआ इसकी वजह से सोशल ये कॉर्पोरेट सोशल कंट्रीब्यूशन का जो अवेयरनेस जाग गया, तो इसकी वजह से क्या हो गया कि ये इसकी वजह से क्या हो गया, have contribute towards the growing importance of, और ये इसकी वजह से क्या होगी कि जो SOCIAL ACCOUNTING है उसकी इम्पोर्टेंस है वो ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो होना स्टार्ट हो गया और डेवलप ज़्यादा से ज़्यादा उसकी इंपॉर्टेंस बढ़ने लगा SOCIAL ACCOUNTING के इन सब की वजह से, ठीक है। तो N N N A A यानी नेशनल एसोसिएशन ऑफ अकाउंट्स आप जो SOCIAL ACCOUNTING है उसको कैसे डिफाइन करता है, defined it as the identification, जो SOCIAL ACCOUNTING है उसको डिफाइन करता है द आइडेंटिफिकेशन, मेजरमेंट और monitoring and reporting of social and economic effect of an institution on society. ये जो SOCIAL ACCOUNTING को एन ए ए किस तरह डिफाइन करता है कि ये कहते, ये कहता है कि ये it is the identification है या measurement, monitoring and reporting of social and economic effect of the institution on the society. जो भी इफेक्ट होता है socio and economic effect society के ऊपर किसी इंस्टीट्यूशन के द्वारा, उसको आइडेंटिफाई करना, मेजर करना और मॉनिटरिंग करना, तो उसको इन्होंने क्या बोला कि SOCIAL ACCOUNTING उसको कहा गया है, इन्होंने डिस्क्राइब किया गया SOCIAL ACCOUNTING। Therefore it is concern with external reporting of social cost. इसीलिए ये किसके साथ रिलेटेड होता है कि जो भी एक्सटर्नल कंसर्न होता है, एक्सटर्नल रिपोर्टिंग ऑफ जो सोशल कॉस्ट है उसके साथ कंसर्न होता है। कौन सा? SOCIAL ACCOUNTING, ठीक है। इसके कुछ फीचर्स है जैसे कि यहाँ पे expression of a company social responsibility. ये जो SOCIAL ACCOUNTING है ये क्या एक्सप्रेस करता है, ये जो कंपनी, जो भी कंपनी होगा, जो बिजनेस होगा, उसका सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो एक्सप्रेस करता है, ठीक है। सेकंड है related to use of social resource. ये किसके साथ रिलेटेड होता है, ये सोशल रिसोर्स जो होता है उसके साथ रिलेटेड होता है, उसको कैसे यूज़ करता है उन सब के बारे में आ, ये जो SOCIAL ACCOUNTING होता है। तो ये इस जो SOCIAL ACCOUNTING ये किसके साथ रिलेटेड होता है, यूज़ ऑफ सोशल रिसोर्स, जो भी सोशल रिसोर्स है उसके यूज़ के साथ रिलेट होता है, ठीक है। सेकंड फीचर। और थर्ड आता है emphasize on relationship between firm and society. जो सोसाइटी और फर्म है उसके जो रिलेशनशिप है उसके ऊपर ये बेस होता है, उसके साथ उसके ऊपर ये ज़्यादा जोर उसके ऊपर होता है इस जो SOCIAL ACCOUNTING में, तो उसके ऊपर बेस होता है क्योंकि फर्म और सोसाइटी एक साथ चलता है। अदरवाइज अगर फर्म होगा सोसाइटी नहीं होगा तो आपका फर्म नहीं चलेगा, तो आपका अगर सोसाइटी होगा फर्म नहीं होगा तो वो भी नहीं चलेगा। तो ये दोनों साथ में चलता है, तो इन दोनों का रिलेशनशिप के ऊपर क्या करता है, ये जोर देता है, ठीक है। इसके बाद आता है determines desirability of the firms in society. ये डिटरमाइंस करता है जो भी डिजायरेबिलिटी हो है फर्म का सोसाइटी में, उस चीज़ को डिटरमाइन करता है, ठीक है। और इसके बाद आगे आता है कि application of ACCOUNTING on social science.
ये SOCIAL ACCOUNTING की और एक फीचर है कि ये एप्लीकेशन ऑफ जो हमारा ACCOUNTING है उसको अप्लाई अप्लाई किया है किसके ऊपर, सोशल साइंस के ऊपर, ठीक है। Application of ACCOUNTING on social science, जो सोशल साइंस है उनके ऊपर ACCOUNTING का एप्लीकेशन होता है इसमें, ठीक है। आ, इसके बाद आता है emphasize on social cost as well as, जो सोशल कॉस्ट है और उसके साथ साथ जो सोशल बेनिफिट्स हैं उनके ऊपर इसका जोर रहता है इस किसमें, SOCIAL ACCOUNTING में, ठीक है। इसके बाद एक कोटेशन ये है कि एस मोबले उसने एक्सप्लेन किया एक्सप्लेन किया जो SOCIAL ACCOUNTING को अपने एक आर्टिकल में, में भी ये आर्टिकल पूछा जाए कि change challenges of social economic ACCOUNTING। तो इस आर्टिकल में एस सी मोबले ने जो SOCIAL ACCOUNTING है उसको एक्सप्लेन किया है, ठीक है। ट्रू ब्लड कम्युनिटी रिपोर्ट ये एक रिपोर्ट है, उसमें SOCIAL ACCOUNTING के बारे में बताया कि on objectives of financial statement that an object objective of financial statement is to report on those activities of enterprises affecting society. जो ये SOCIAL ACCOUNTING होता है इसमें किसके ऊपर ये लगा जोर दिया जाता है, जो SOCIAL ACCOUNTING उसमें जो फाइनेंस स्टेटमेंट उस फाइनेंशियल स्टेटमेंट के ऊपर जोर दिया जाता है जो कि उस वो एक्टिविटीज़ जो कि किसी भी इंटरप्राइज के द्वारा की जाता है जो कि किसको अफेक्ट करता है, जो सोसाइटी को अफेक्ट करता है, उसके ऊपर इसमें SOCIAL ACCOUNTING में जोर दिया जाता है। तो इसके कुछ बेनिफिट्स है और नीड ऑफ ज़रूरत क्यों है SOCIAL ACCOUNTING की, तो इसके कुछ इंपॉर्टेंस है जैसे कि improve image of firm. SOCIAL ACCOUNTING के ज़रिए हम क्या कर सकते हैं, जो फर्म का इमेज होगा वो हम इम्प्रूव कर सकते हैं। अगर कोई भी चीज़, अगर फर्म का कोई भी एक्शन एक्टिविटी अगर सोसाइटी का अफेक्ट कर रहा है तो अगर वो उस चीज़ को आ, अगर हटा दे तो उससे पब्लिक के ऊपर उनका इमेज अच्छा बन बनेगा। तो उस तरह आप SOCIAL ACCOUNTING के ज़रिए आप क्या कर सकते हैं कि जो इमेज है आपके जो फ्रेम फर्म के उसको आप इम्प्रूव कर सकते हैं। ये तो मेरा एग्जाम्पल था मेरा। तो इम्प्रूव एम्प्लॉय मोटिवेशन, जो एम्प्लॉय मोटिवेशन है उनको इम्प्रूव कर सकते हैं आप SOCIAL ACCOUNTING के ज़रिए। Improve the confidence of share holder of the firm, जो शेयर होल्डर है फर्म में उनका कॉन्फिडेंस आप SOCIAL ACCOUNTING के ज़रिए इम्प्रूव कर सकते हैं। हेल्प, तो लास्ट आता है helps in marketing through greater customer support. ये हेल्प करता है किसमें, जो मार्केटिंग है उसके लिए थ्रू किसके ज़रिए, जो ग्रेटर जो कस्टमर सपोर्ट है उसके ज़रिए आपको हेल्प करता है मार्केटिंग में, ठीक है। तो ये तो था हमारा जो ये SOCIAL ACCOUNTING, concept of SOCIAL ACCOUNTING। तो इससे आगे हम अब दूसरा करेंगे इसी ही लेक्चर में।
दूसरा जो हमारा होगा PUBLIC FINANCE MANAGEMENT SYSTEM। तो, तो PUBLIC FINANCE MANAGEMENT, MANAGEMENT SYSTEM की बात करें तो इसको पहले क्या कहा जाता था, previously known as central plan scheme for monitoring schemes, C P S M S कहा जाता था प्रीवियसली इसको, PFMS को, यानी PUBLIC FINANCIAL MANAGEMENT SYSTEM को, ठीक है। तो ये स्कीम सबसे पहले flagship scheme in the state of, सबसे पहले कहाँ पे आया था, स्टेट ऑफ बिहार, पंजाब, मिजोरम एंड मध्य प्रदेश में। बट लेटर ऑन क्या हुआ कि ट्वेल्थ प्लान के ज़रिए ये नेशनल लेवल पे आ गया है PFMS, ठीक है। तो सबसे पहले कहाँ पे आया था, बिहार, पंजाब, मिजोरम और मध्य प्रदेश में आया था पहले जब ये स्टार्ट हुआ। But later of, later of PFMS कहाँ फिर ट्वेल्थ प्लान के ज़रिए ये पूरे नेशनल लेवल पे आ गया, ठीक है। तो स्ट्रक्चर ऑफ PFMS की बात करें तो दो हज़ार तीन में decide to roll out PFM for all the state. 2003 में ये डिसाइड किया गया था कि ये हर किसी स्टेट में uh, इस चीज़ को इस्तेमाल किया जाए, PFMS को uh, लागू किया जाए। And scheme till the year 2017 तक on the base of following guidelines, ये ये गाइडलाइंस इन्होंने दिया है, इसके टिल 2017 तक इसको अप्लाई किया जाए। The total outlay cap set was set up at rupees one thousand eighty crore, इतना टोटल लेआउट ये इन्होंने सेट किया था, कैप सेट किया था, कितना वन थाउजेंड एटी करोड़ का। स्ट्रक्चर की अगर आप बात करें तो इसमें स्ट्रक्चर में ये चार पार्ट्स है, जैसे कि project implementation committee PIC जिसे कहते हैं, ये अपेक्स होता है, ये सबसे हाई लेवल पे होता है, ठीक है। The central project management unit होता है CPMU at centre level पे होता है, सेंट्रल प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट। और इसके बाद आता है स्टेट प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट आता है, ये आपका स्टेट लेवल पे होता है SPMU ये। और इसके बाद आता है डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट, जो कि आपका आता है सबसे लेवल डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आता है, DPMU, जिसे DPMU भी शॉर्टकट में हम कहते हैं, ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे आता है। ये कुछ ये स्ट्रक्चर है किसके, PFMS के, ठीक है। इसके रोल है कुछ aim at increasing transparency, transparency को इंक्रीज करना इनका एम था आ, ये PFMS का। गुड गवर्नेंस का एम है इनका, और इंटीग्रेशन विथ स्टेट ट्रेजरी, और सीधे स्टेट ट्रेजरी के साथ इनका इंटीग्रेशन है, ठीक है। तो ये इनका रोल है। इसके बाद कुछ वॉक है, जैसे कि फंड फ्लो मॉनिटरिंग इसमें आता है, पहला सबसे पहला आता है monitoring of external act project, जो भी एक्सटर्नल एक्ट प्रोजेक्ट है उनकी मॉनिटरिंग आता है इसमें। आ, दूसरा आता है mechanism for state government to track state scheme, जो स्टेट स्कीम है उनको ट्रैक करने के लिए मैकेनिज्म है इसमें, इनका वॉक वॉक में गिना जाता है। एंड और एक आता है manage management system for expenditure for fund utilizing vice PFMS management system for expenditure for fund utilizing एक मैनेजमेंट सिस्टम इनका ये जो uh, इनका काम होता है क्या कि एक मैनेजमेंट सिस्टम बनाता है किस लिए कि एक्सपेंडिचर जो होता है जो फंड हम फंड होता है उनकी एक्सपेंडिचर किस तरह करना है, उसको यूटिलाइज किस तरह करना है, ये इनका काम होता है PFMS का। ट्रेजरी इन इंटरफेस इनका काम होता है accounting model for all registered agencies direct benefit transfers, interface for banking, Indian Post, Reserve Bank of India, NABARD, cooperative banks, ये सब इनका काम, इन सब इनके काम में ये सब इंक्लूड होता है, ठीक है। तो इनके थोड़ा स्टार्टिंग में इनका चैलेंज था कि अवेयरनेस और एडेप्टेबिलिटी, जो कि ये न्यू सिस्टम था तो इनको अडेप्ट करना और अवेयरनेस फैलाना इसके बारे में थोड़ा इसको प्रॉब्लम था। तो इतना ही है इसमें। तो होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। इसी के साथ हमारा पूरा ACCOUNTS का सेक्शन है जो है वो कंप्लीट होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले सेक्शन के साथ। हम अब कंप्यूटर का सेक्शन शुरू करने जाएंगे, करेंगे। तो अभी तक हमने JKSSB accountant assistant के लिए हमने जो general knowledge with special reference to J and K है वो किया हुआ है। उसके बाद हमने जो ACCOUNTS का सेक्शन है वो किया है। अब हम आ, इसके बाद जो आएंगे लेक्चर करेंगे वो हम कंप्यूटर का सेक्शन उठाएंगे। तो अभी तक हमने थर्टी थर्टी यानी सिक्सटी मार्क्स का हमने syllabus कंप्लीट किया है। होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.